हेलो दोस्तों, स्वागत है आज आपका हमारी इस नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ जीएस के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन और साथ ही नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लेके आऊँगी उत्तराखंड और साइंस के क्वेश्चन। तो चलो शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो मैं आपको पहले बता दूं कि इसमें से मैंने कुछ क्वेश्चन मंदिरों से, कुछ क्वेश्चन झील, कुछ दर्रों से, कुछ विटामिन से और कुछ बांधों से लेके आई हूँ। तो हमारा पहला क्वेश्चन था, इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो आपको बताना है कि जो इंदिरा सागर बांध है वो किस नदी पर स्थित है? तप्ती पे है, नर्मदा पे है, गंगा पे है या फिर कावेरी पर है। और साथ ही अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है। तो इसका आंसर है तो इसका आंसर है कि इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? नर्मदा नदी पर। जो इंदिरा सागर बांध है वो नर्मदा नदी पर स्थित है। नर्मदा नदी पर निर्मित होने वाले तीस बांधों की श्रृंखला में बरगी, ओंकारेश्वर तथा इंदिरा सागर शामिल है, जबकि बाण सागर बांध सोन नदी पर स्थित है। जो बाण सागर बांध है वो सोन नदी पर स्थित है। इसी के साथ हमारा सेकंड क्वेश्चन है, तमिलनाडु एवं कर्नाटक का जल विवाद संबंधित है। आपको बताना है कि पहले से क्वेश्चन आता है कि तमिलनाडु एवं कर्नाटक में जल विवाद होता है वो किस नदी के कारण है? तो आंसर है कृष्णा नदी, कावेरी नदी, गोदावरी नदी या फिर महानदी। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि तमिलनाडु एवं कर्नाटक का जल विवाद संबंधित है। तो इसका आंसर है कि तमिलनाडु एवं कर्नाटक में जल विवाद संबंधित है कावेरी नदी से। कावेरी नदी जल विवाद सम्मिलित राज्य है तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल एवं पुडुचेरी। बीस फरवरी 2013 को अधिसूचित निर्णय के अनुसार कावेरी के कुल 740 टीएमसी फीट विश्वसनीय मात्रा में से कर्नाटक को 270 टीएमसी, केरल को 30 टीएमसी फीट और तमिलनाडु को 419 टीएमसी फीट, पांडुचेरी को 7 टीएमसी फीट जल अवगठित किया गया है। तो 20 फरवरी दो हज़ार तेरह को इस जल के भी मतलब बंटवारा हो चुका था। इसके साथ हमारा सेकंड क्वेश्चन है, पर्वतों के अध्ययन को क्या कहते हैं? आपको बताना है कि पर्वतों के अध्ययन को क्या कहते हैं।
ओरोलॉजी, ऑन्कोलॉजी, बायोलॉजी या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वैसे ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि पर्वतों के अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो हमारा थर्ड क्वेश्चन था कि पर्वतों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो इसका आंसर है तो इसका आंसर है ओरोलॉजी। इसी के साथ, इसी क्वेश्चन के साथ हमें एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है, तो विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई चार हज़ार सॉरी आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर है। इसी के साथ ये कहाँ स्थित है, तो ये नेपाल में स्थित है। और नेपाल एक इससे यही क्वेश्चन बनता है कि नेपाल में माउंट एवरेस्ट को किस नाम से जाना जाता है, तो माउंट एवरेस्ट में नेपाल को सागर माता के नाम से जाना जाता है। इसी के साथ हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? तो आपको बताना है कि जो रानी लक्ष्मीबाई थी उनका मूल नाम क्या था? मणिकर्णिका, लक्ष्मीकांत, उपयुक्त दोनों या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो जो रानी लक्ष्मीबाई थी इनका मूल नाम था मणिकर्णिका। लक्ष्मीबाई का जन्म वाराणसी जिले में 19 नवंबर 1828 को एक मराठी ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उसके बचपन का नाम मणिकर्णिका था, पर घर वालों ने उन्हें स्नेह से मन्नू पुकारते थे। इनके पिता का नाम मोरापन था तथा इनकी माता का नाम भागीरथी था। इसी के साथ हमारा सेकंड क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई? तो आपको बताना है कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई। 6 अप्रैल 1980 को, 7 अप्रैल 1980 को, 8 अप्रैल 1980 को या फिर 9 अप्रैल 1980 को। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई। तो जो भारतीय जनता पार्टी थी इसकी स्थापना हुई थी 6 अप्रैल 1980 को। अगर हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई थी। इसी के साथ हमारा सिक्स क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारत में कहाँ प्रारंभ हुआ था? जो ये क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसके ऑप्शन है मेरठ, दिल्ली, रुड़की या फिर लखनऊ। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह या फिर क्रांति कहाँ शुरू हुई थी।
तो इसका आंसर है मेरठ में। तो मैं बता दूं कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी इसका मुख्य कारण था अंग्रेजों द्वारा भारतीय जनता का आर्थिक शोषण था, जबकि तत्कालीन चर्बी कारतूस वाली घटना थी जिससे भारतीय सैनिकों की धार्मिक अवस्था को चोट पहुंचाई थी। जो एक क्रांति थी, ये जो चर्बी कारतूस वाली घटना थी जिसमें भारतीय सैनिकों की आर्थिक अवस्था को, धार्मिक अवस्था को चोट पहुंचाई थी। तो ये जो विद्रोह हुआ था ये मेरठ से स्टार्ट हुआ था। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि इस क्रांति की शुरुआत कब हुई थी, तो इस क्रांति की शुरुआत 10 मई अठारह सौ सत्तावन में हुई थी। इसी के साथ उस समय इस अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक क्या था, ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक क्या था, तो कमल और रोटी। इसी के साथ इसके साथ एक और क्वेश्चन बनता है कि पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से मना किया था, तो वे थे मंगल पांडे। इसी के साथ हमारा सेवन क्वेश्चन है, हजारीबाग नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है कि जो हजारीबाग नेशनल पार्क है वो कहाँ स्थित है, झारखंड में, जम्मू कश्मीर में, गुजरात में या फिर मध्य प्रदेश में। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि हजारीबाग नेशनल पार्क कहाँ स्थित है। तो इसका आंसर है कि हजारीबाग नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, झारखंड में। अगर हम झारखंड की बात करें तो झारखंड में दो दो नेशनल पार्क व एक वन्य जीव है, दालमा वन्य जीव जो हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। एक है पलामू नेशनल पार्क जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौहत्तर में। इसी के साथ सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है वो झारखंड से हजारीबाग नेशनल पार्क, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी। इसी के साथ हमारा एट क्वेश्चन है, वाल्मीकि नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है कि वाल्मीकि नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, बिहार में, गुजरात में, उत्तराखंड में या फिर हिमाचल प्रदेश में। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि वाल्मीकि नेशनल पार्क कहाँ स्थित है। तो इसका आंसर है कि वाल्मीकि नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, बिहार में। अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनानबे में हुई थी। इसके साथ यहाँ संजय गांधी जैविक उद्यान है। इसी के साथ यहाँ गौतम बुद्ध जीव अभयारण्य है। इसी के साथ यहाँ भीम अभयारण्य स्थित है और यहाँ सबसे लास्ट फरमान अभ्यारण्य भी यहीं स्थित है। इसी के साथ हमारा नाइन क्वेश्चन है, सोमनाथ का मंदिर कहाँ स्थित है? आपको बताना है कि प्रसिद्ध सोमनाथ का मंदिर कहाँ स्थित है, गुजरात में, जम्मू कश्मीर में, तमिलनाडु में या फिर केरल में। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि सोमनाथ का मंदिर कहाँ स्थित है।
तो इसका आंसर है कि सोमनाथ का मंदिर कहाँ स्थित है? गुजरात में। गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित यह शिव का मंदिर है। ये स्वतंत्र ये स्वतंत्रता के पश्चात वल्लभ भाई पटेल ने इसका पुनर्निर्माण करवाया था। तो जो ये सोमनाथ का मंदिर है गुजरात में स्थित है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिंगनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है कि जो लिंगनाथ मंदिर है वो कहाँ स्थित है? भुवनेश्वर में, उड़ीसा में, कर्नाटक में या फिर मध्य प्रदेश में? तो जो ये लिंगनाथ का मंदिर है ये भुवनेश्वर में स्थित है। यह भुवनेश्वर में स्थित शिव का मंदिर है, लेकिन यहाँ शिव की पूजा हरिहर होती है। यह विष्णु प्लस शिव के रूप में होती है। इसका निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में गंग शासकों ने करवाया था। इसी के साथ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजारा राम मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है कि हजारा राम मंदिर कहाँ स्थित है? कर्नाटक में, तमिलनाडु में, उत्तराखंड में या फिर उत्तर प्रदेश में? तो जो ये हजारा राम मंदिर स्थित है ये है कर्नाटक में स्थित है। हजारा राम ये मंदिर कर्नाटक में हम्पी में है। इस मंदिर का निर्माण राजा कृष्णदेव राय ने करवाया था। इसी के साथ हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता को मापने वाला यंत्र कहलाता है? रिएक्टर स्केल, मार्कनी स्केल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भूकंप की तीव्रता को मापने वाला यंत्र कहलाता है रिएक्टर स्केल। इसी के साथ भूकंप के अध्ययन को सिस्मोलॉजी कहा जाता है। इसी के साथ भूकंप की लहरों के मापन को सिस्मोग्राफ कहा जाता है। और इसी के साथ जो ये रिएक्टर स्केल है इसकी खोज 1935 में चार्ल्स फ्रांसीसी रिएक्टर ने की थी। इसी के साथ मार्कनी स्केल मार्कनी स्केल से भूकंप की गहराई को नापा जाता है। इसकी खोज 1902 में इटली के मार्कनी ने की थी। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में सबसे नीची परत को कहते हैं। तो आपको बताना है जो वायुमंडल है उसकी सबसे नीची परत को कहा जाता है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन आयन मंडल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है क्षोभ मंडल। जो वायुमंडल की सबसे निचली परत है उसे क्षोभ मंडल के नाम से जाना जा सकता है। इसके बाद जो सेकंड नंबर वाली परत है उसे समताप मंडल, थर्ड मध्य मंडल और फोर्थ आयन मंडल और जो सबसे अंतिम परत है उसे बाह्य मंडल के नाम से जाना जाता है। जो बाह्य मंडल है यहाँ सबसे हल्की गैस हीलियम व हाइड्रोजन उपलब्ध होते हैं। इसी के साथ जो आयन मंडल है हमारी फोर्थ नंबर वाली परत, इसमें सैटेलाइट भेजे जाते हैं। इसी के साथ जो मध्य मंडल है उसमें परावैगनी विकिरणें पाई जाती है। इसी के साथ समताप मंडल में हमारे जहाज़ वगैरह चलते हैं। इसी के साथ जो क्षोभ मंडल है वो हमारे सबसे निचली परत है और यहाँ वर्षा का होना व मौसम का बदलाव यही होता है। इसी के साथ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुल्लर झील कहाँ स्थित है? आपको बताना है कि जो बुल्लर झील है वो कहाँ स्थित है। तो जो बुल्लर झील है वो भारत में कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, मणिपुर में या फिर उत्तराखंड में। अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि बुल्लर झील कहाँ स्थित है। तो इसका आंसर है बुल्लर झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। भारत में ताज़े पानी की झील जो बुल्लर झील है वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। इसी के साथ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकटक झील कहाँ स्थित है? तो जो लोकटक झील है वो कहाँ स्थित है? मणिपुर में, त्रिपुरा में, असम में या फिर गुजरात में? तो इसका आंसर है मणिपुर में। तो जो लोकटक झील है वो मणिपुर में स्थित है। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये एक मीठे पानी की झील है। इसके बीच में एक नेशनल पार्क भी स्थित है। नेशनल पार्क का नाम है केबुलम नाम नेशनल पार्क। इसके साथ अब हमारे विटामिन के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। आँखों की रोशनी में कौन सा विटामिन लाभदायक है? तो इसका आंसर है तो इसका आंसर है कि आँखों की रोशनी में कौन सा विटामिन लाभदायक है? Vitamin A. तो विटामिन ए का एक ही क्वेश्चन भी बनता है कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो रेटिनॉल। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है रतौंधी। इसके साथ सेकंड क्वेश्चन है, विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या होता है? नियासिन, निकोटेनिक अम्ल, उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर इनमें से कोई नहीं। सॉरी, यहाँ पे एक मिस्टेक हो चुकी है, उपयुक्त में से कोई नहीं बल्कि ये है कि उपयुक्त में से दोनों। तो इसका आंसर है उपयुक्त में से दोनों। नियासिन भी विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है, निकोटेनिक अम्ल भी बी थ्री का रासायनिक नाम है। यहाँ पे ऑप्शन में थोड़ी मिस्टेक हो गई थी। इसी के साथ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने में 88 दिनों का समय लेता है? तो आपको बताना है कि वो कौन सा ग्रह है जो सूर्य की परिक्रमा करने में अट्ठासी दिनों का समय लेता है। बृहस्पति है, बुध है, शुक्र है या फिर शनि है। तो इसका आंसर है बुध, वो ग्रह है बुध। बुध के साथ एक और क्वेश्चन बनता है कि सबसे सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह है तो वो है बुध, और सबसे छोटा वो है बुध। चांगला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो आपको बताना है कि जो चांगला दर्रा है वो किस राज्य में स्थित है। जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि चांगला दर्रा कहाँ स्थित है। तो इसका आंसर है जम्मू कश्मीर। जो चांगला दर्रा है जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। यह वाहनों के आवागमन के संदर्भ में विश्व का तीसरा सर्वोच्च सड़क मार्ग है। इसी के साथ आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, लिपुलेख दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो आपको बताना है कि जो लिपुलेख दर्रा है वो किस राज्य में स्थित है। उत्तराखंड, नॉर्थ ईस्ट, हिमाचल प्रदेश या फिर जम्मू कश्मीर। तो इसका आंसर है उत्तराखंड। यह उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में स्थित है। यह उत्तराखंड के को तिब्बत से जोड़ता है। उन्नीस सौ बयासी से पहले यह से व्यापार होता था, लेकिन उन्नीस सौ बासठ के बाद उसे बंद कर दिया गया है। इसी, इसे फिर उन्नीस सौ बयानबे के बाद खोला गया था। जो उन्नीस सौ बासठ से पहले यहाँ व्यापार होता था, सामान एक दूसरी जगह जाता था, लेकिन उन्नीस सौ बासठ में उसे बंद कर दिया गया था। ठीक है, इसे फिर उन्नीस सौ बयानबे में खोला गया था। इसी के साथ धन्यवाद।